दोस्तों, अगर आपका खाता भारतीय स्टेट बैंक में है तो आज से आपकी जेब पर अतिरिक्त भार बढ़ने वाला है। दरअसल आज से प्रभावी हो जाएगा एसबीआई का नया बैंक चार्ज। आज के इस वीडियो में आपको डिटेल्स में बताएँगे कि कहाँ पर कौन सी नई दरें आज से प्रभावी हो रही है। आप लोगों को पता होगा कि चार पाँच दिन पहले हमने एक वीडियो दिया था जिसमें आपको बताया था कि सारे डेबिट कार्ड होल्डर्स के लिए नए चार्जेस जो है यहाँ पर जारी कर दिए हैं एसबीआई ने, जो कि 1 अप्रैल 2024 से प्रभावी हो जाएगा। और ऐसे में आज है 1 अप्रैल और आज से ये नई दरें जो हैं वो प्रभावी हो जाएँगी। और आपको बता दें कि 60% तक जो है नया चार्जेज बढ़ चुका है। यानी कि पहले जो भी अगर आपको मान लो कि पहले आपको सौ रुपये भुगतना होता था तो अब एक सौ साठ रुपये के आसपास भुगतना होगा debit card charges के। तो कौन से डेबिट कार्ड आपके पास है और किसके क्या चार्जेस लगने वाले हैं, चलिए आज के इस वीडियो में डिटेल्स में देख लेते हैं। तो यहाँ पर डेबिट कार्ड के अलावा किसी भी तरीके की और भी चार्जेस नहीं बढ़ाए गए हैं। फिलहाल डेबिट कार्ड के चार्जेस को रिवाइज किया गया है, सालाना चार्जेस को रिवाइज किया गया है। मतलब डेबिट कार्ड के रिन्यूअल चार्ज की हम बात कर रहे हैं, डेबिट कार्ड इशू चार्ज की नहीं। डेबिट कार्ड लेने के चार्जेस अलग होते हैं और सालाना जो चार्ज करता है उसको रिवाइज किया गया है। प्लस जीएसटी तो आपको 18% लगना ही है। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन से डेबिट कार्ड के क्या चार्जेस लगने वाले हैं भारतीय स्टेट बैंक में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एसबीआई ने रिवाइज जो है चार्जेस यहाँ पर जारी कर दिए हैं और इसके लिए अलग-अलग जो है डेबिट कार्ड्स के चार्जेस बताए गए हैं जो कि रिवाइज चार्जेस हैं 1/4/2024 से। तो पहले कितना लगता था, अब कितना लगेगा वो देख लेते हैं। तो अगर आपके पास भारतीय स्टेट बैंक का classic silver global contactless debit card है तो अब तक आपको एक सौ पच्चीस रुपया प्लस जीएसटी यानी कि 18% की जीएसटी अगर 125 में जोड़े तो एक सौ सैंतालीस रुपया पचास पैसा होता है। तो जहाँ पर आपको एक सौ सैंतालीस रुपया पचास पैसा लग रहा था वहाँ पर अब आपको दो सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जीएसटी देना होगा, यानी कि एक सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे की जगह अब आपको दो सौ छत्तीस रुपये सालाना देना होगा क्लासिक, सिल्वर, ग्लोबल और कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड के लिए। तो यहाँ पर आपने देखा कि एक सौ सैंतालीस रुपए से दो सौ छत-, दो सौ छत्तीस रुपए हो चुकी चार्जेस बढ़कर। वहीं पे अगर मैं बात कर लेता हूँ दूसरे कैटेगरी के डेबिट कार्ड की, तो यहाँ पर बताया गया है दूसरे कैटेगरी के जो डेबिट कार्ड है उसको आप लोग यहाँ पर देख सकते हो। दूसरे कैटेगरी में जो डेबिट कार्ड आते हैं वो है युवा गोल्ड कॉम्बो डेबिट कार्ड या फिर माई कार्ड, इमेज कार्ड, जिसपे आपके फोटो लगे होते हैं। उसके लिए आपको एक सौ पचहत्तर रुपया प्लस जीएसटी देना होता था, मतलब कुल मिला के दो सौ छह रुपया पचास पैसा अगर सालाना करता था तो वहां पर अब आपको दो सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी देना होगा। मतलब अब दो सौ छह रुपये पचास पैसे की जगह आपको दो सौ पंचानवे रुपया सालाना इस डेबिट कार्ड के लिए देना होगा, जो कि है युवा गोल्ड कॉम्बो डेबिट कार्ड या फिर माई कार्ड।
तीसरे कैटेगरी के डेबिट कार्ड की यहाँ पर अगर मैं बात कर लेता हूँ तो तीसरी कैटेगरी में जो डेबिट कार्ड है वो है प्लेटिनम डेबिट कार्ड। इसके लिए आपको अढ़ाई सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट की जीएसटी लगती थी, यानी कि कुल मिला के दो सौ पंचानवे रुपये सालाना कटता था। तो वहाँ पर आ, आपको जो है तीन सौ पच्चीस रुपये प्लस जीएसटी, यानी कि अठारह परसेंट अगर जीएसटी तीन सौ पच्चीस रुपये में जोड़े तो तीन सौ तिरासी रुपया पचास पैसा हो जाता है। मतलब दो सौ पंचानवे की जगह अब आपको तीन सौ तिरासी रुपया पचास पैसा कटने के मैसेज सालाना देखने को मिलेंगे। हालांकि ये चार्जेस साल में कभी भी काटे जा सकते हैं, इसकी कोई टाइम नहीं है कि आपको किस महीने में ये चार्जेस देना होगा। वहीं पे चौथे कैटेगरी के डेबिट कार्ड की यहाँ पर बात कर लेते हैं तो चौथे कैटेगरी में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो pride premium business debit card है, जहां पर आपको तीन सौ पचास रुपये प्लस जीएसटी, यानी कि अगर सालाना चार सौ तेरह रुपया देना होता था तो अब वहां पर आपको चार सौ पच्चीस रुपया प्लस जीएसटी अठारह परसेंट की देनी होगी, मतलब पाँच सौ एक रुपया पचास पैसा आपको देना होगा। तो कुल मिला के एक सौ सैंतालीस रुपये से पाँच सौ एक रुपये तक के जो है चार्जेस यहाँ पर डेबिट कार्ड पर रिवाइज हो चुके हैं। तो आप कौन सा डेबिट कार्ड इसमें से होल्ड करते हैं कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और सालाना आपका कितना कटता था उस हिसाब से आप लोग देखेंगे और अब कितना कटेगा वो हमने आपको डिटेल्स में बता दिया है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, दीजिए इजाज़त। Thank you.